दोस्तों, नेट्रूक मार्केटिंग के अंदर पूरे हिंदुस्तान में अफ्तर कोरोना और विफोर कोरोना का पविश्यन कोरोना वाइरस ने अपना जाल पूरी दुनिया में फैला दिया और साथ इसार आर्थिक मंदी ने अपना जाल पूरी दुनिया में फैला दिया अमेरिका जैसी मा सकती अपने गुर्टों के बल आ चुकी है और नेगेटिविटी पूरी दुनिया में हर दिमार पे चाच चुकी है लेकिन दोस्तों आप गबराएं नहीं अगर आप नेट्रुक मार्केटिंग याने डिरेक्ट सा लिंग में तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी ख़बर है लेकिन अगर आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते हैं तो आपके समझ में जरूर आएगा और सफलता आ और हम स्टार्ट करते हैं हमारी बार कोरोना वाइरस की वज़े से पूरे विस्टों में चाह रही मंदी तो क्या आपको लगता है हमारा भारत वास भी इस मंदी के दौर से बार रहेगा ये से लोग लेकिन हमारे जितने भी भारत के नेट्रॉक मार्केटिंग के लेडर्स बार बार दिमाग के अंदर ये सवाल गूंब रहा है क्या हम इस मंदी से उबर पाएंगे ये या लो इसका जवाब लेकिन आप लोगों को आज एक बहुत मत्वूर बात बताने वाला हूं ये मेरे व्यापार जगत के पिछले 16 सालों का अनुभव और पिछले 40 से 45 दिन की रिजस्थ और कि दोस्तों क्योंकि हमारे भरत के अंदर से हमारे भरत के अंदर आ रही व्यापार में मन्दि और उत वीच में हमारे भरत साइब के अंदर डारेक्ट सकॉत gaat इब एवा शलिंग को पए इस तरह से बढ़ावा देखे अपनी कुसंता और सफल नेत्रत्तों की वज़े से भरत के अंदर मंदी को कैसे दूर करेगी लेकिक उस बीच में क्या आप लोगों की प्रोग्रेस होगी और आप लोगों के पास क्या कुरूना वाइरस के संक्रमन का अच्छू इलाज है आप सोचेंगे मैंने आपको इस वीडियो को देखने के लिए कि मैं आपको इस मंदी का एक बेजूड इलाज बताने वाला हूं वह कावत है ना दोस्तों मुस्कान यानि इसमाई एक खतरनाग वाइरस की तरह फैलती है और दोस्तों यह कावत आपने सुनी है जैर का काट जैर लोहे को लोहे कारता है तो कोरोना भी तो एक वाइरस ही है और हमारे बीच में मुस्कान और उस्ता नाम का वाइरस इस तरह से फैलाना है कि उसकी वज़े से हम पूरे भारत के अंदर हमारे व्यापार में ग्रोत लाके रहेंगे दोस्तों जब जान की पड़ी हो तो मार्केट में जाके सामान कोई नहीं खरीबता फिर भी कुछ जारूरी सामान मार्केट में बिखते रहेंगे इस बीच में बहुत से व्यापार सुन्य पर आ जाएंगे लेकिन उस उस बीच में net-op marketing से वह वहां उत्पाथ जो मानव जरूरतों पे घरे उतरते हैं और coronavirus के संक्रमन के बीच में वहां उत्पाथ जो direct selling से जुड़े हैं वहां उत्पाथ जो मानव, सेवा या मानव की जरूरतों पे घरे उतरेंगे और इस सारी जद्दो जहत के बीच में अगर आपका उत्पाद हेल्थ स्वास यानि वेलनेस से जुड़ावा है डारेक्ट सेलिंग से जुड़ावा है जो आप कस्टमर के घर तक कहुंचाते हैं और आपका उत्पाद रिजर्ट औरेंटेड हैं और उसके अंदर भी वो लीडर काम्याब होंगे भारत के अंदर बहुत से नेट्रोक मार्केटिंग कंपनियां बहुत से नेट्रोक मार्केटिंग के डारेक्ट सेलिंग के लीडर काफी वर्सों से सफल होते रहे हैं जबकि उस समय काफी वर्सों बहने की बात करां उस समय भारत सरकार हम डारेक्ट शेलिंग को इतना सपोर्ट नहीं करती थी फिर भी वो काम्याब होते रहे फिर भी वो कंपने पूरे उसकी एक ही वज़े रही है उन लेडर्स का उस्षा और लोगों की मुस्थान उसी की वज़े से हमारी गवर्मेंट का इतना सपोर्ट नहीं होने के वज़े से भी बरसों वो तक हमारे भारत में सक्षान शेलिंग काम्याब होती रही है शिफ उस्षा की वज़े से चलती है और अगर्णस के संकरमण से बचना चाहते हैं तो अपने उस्षान का संकरमण शेयलाते चले अपना उस्षा बढ़ाते चले मैं आप लोगों को वादा करता हूं आप मुझकूराते हुएए पेसाए और आप हुए और पडेक सेल्इंग में जो भी उत्पात की उत्पात होरा जो आपके बजर के बारे में सारे बलता हूर के कि रिती को रोना संकरमित हो अगर वैसे ही आप लोगों के बीच में की बाते करते हैं लोगों के भीच में मुस्कुुरा के पेस आते हैं तो वो माहोर आपके आजुबाद वाले सारे लोगों को मुस्कान से उससा से संक्रमित करता है दोस्तों चुकी इस कोरोना वाइरस की वज़े से इस संक्रमित की वज़े से भारत में लॉकडाउं की वज़े से यह आज सभी लोगों को पता है हमारे भारती करोणों लोग बेरोजगार हो रहे हैं और मैं काफी लोगों के मुझसे सुन रहा हूँ काफी नेट्रोक मार्केटिंग की लिडर इस बात को लेके बहुत खुस हो रहे हैं लेकिन मैं एक भारत देश का सतर और बजबुत नागरिक होने की वज़े से मैं आप लोगों को ये सला देना चाता हूँ इन चीजों से हमें खुस नहीं होना चाहिए बेरोजगारी की वज़े से भारत की प्रोग्रेस रुपती है इन वज़े से इन कार्णों की वज़े से हमें खुस नहीं होना चाहिए लेकिन हाँ ये बात तैय है बेरोजगारी बड़ेगी तो ये डारेक सलिंग इंडर्स्ट्री है जो उनको गले लगाएगी हम सभी लेडर मिलके उनको गले लगाएगे उनके परिवार के और उनके सपने पूरे करने के अंदर हम सपोर्ट करेंगे लेकिन उसके पहले हमें स्वदेशी स्वदेशी उत्पाद को इंपोर्डेंश यानि महत्व दे रही है तो डारेक्ट शैलिंग के अंदर आप जो भी कर रहे हैं अगर आपका उत्पाद लोगों की उमीदों पर खरया उतरता है और आपके उत्पाद रिजर्ड देने वाला है तो मैं आपको वाद 40-50 दिन के लोगडाउन के दौरान जो मैंने सीखा है उसमें बहुत सारी ऐसे चीजे निकालिये जिसमें हम डारेक्ट शैलिंग को लेके हम सफन हो सकते हैं बहुत से पॉइंट है जो मैं आपको इस एक वीडियो के अंदर शेयर नहीं कर सकता क्योंकि वीडियो का करेंगे बहुत उसाइट होता हूं मैं आप लोगों का मैसेज का जवाब दूँगा और आप अगर चाहें तो मुझे कॉल कर सकते हैं अगर आप लोग मैसेज में मुझे इंप्लाइब करेंगे तो मैं इसका आगे का पार्ट यानी बहुत सारे टिक्स हैं जिससे हम हिंदू मार्केटिंग को लेके चैप्टर आप लोगों के बीच बार आते रहेंगे जैए ही वंदे मात्रक जैबार।